12 मार्च 1937 को साबरमती के आश्रम में सुबह रोज से पहले हो गई, 61 वर्ट्स के गांदी जी प्राथना के लिए निकले, पंडीप खरे ने गीद गया, शूर संग्राम को देख भागे नहीं, देख भागे सूर नहीं, फिर अठुतर लोगों की टोली निकली, सविने अवग गया करने, अंग्रे चोध वारा नमक बनाने से रोकने की कानून का विरोध करने, ये कानून नमक बनाने का अंग्रे जो को एकाधिकार देता था, इसके पहले गांदी जी ने पुरा घटना करम बताया, उन्होंने का मैंने गुठने टेक कर रोटी मांगी और बदले में लिखा था, जिसमें नमक कानून की धारा तोड़ने के लिए सव इने अवग्या का उल्लेक था, जिसके जवाब में वाय सराय एरवीन ने लिखा, आप ऐसी कारी प्रणाली पर विचार कर रहे हैं, जिसमें कानून का उल्लंगन और सारवजिनिक शान्ती को खत्रा इस पश 60 वर्स के गांधी जी, 12 मार्च को प्रातना सभा कर दानी मार्च के लिए निकले, उनके हाथ में एक इंच मोटी और 54 इंच लंबी लाठी थी, जिसके एक और लोहा लगा था, गांधी ने संबोधित कर कहा, हम लोग भगवान के नाम पर कुछ कर रहे हैं, इसके बाद, 24 दिन चलने के बाद, 358 किलो मेटर चलने के बाद, रोजाना 16 से 20 किलो मेटर चलने के बाद, यह यात्रा 6 अफरेल 1930 को दान्डी पहुंची, जहां गांधी जी नमक बनाया और अंग्रेजो को कानून तुड़ा,